Hello friends, welcome. So आज ये थर्ड पार्ट में हम देखेंगे कि कैसे हम Pro Sender का यूज करके अपने बिजनेस का बल्क में प्रमोशन कर सकते हैं। इसमें हम देखेंगे कि कैसे हम button के साथ मैसेज भेज सकते हैं। जो हमने बेसिक सेंडर में देखा था उसी टाइप्स का देखेंगे हम कि Pro Sender में आप शेड्यूलिंग वगैरह कैसे कर सकते हो, ग्रुप कैसे क्रिएट कर सकते हो और Pro Sender का यूज करके मैक्सिमम क्वांटिटी लाइक 1000 नंबर तक आप कैसे रीच हो सकते हो व्हाट्सएप के थ्रू। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्टली गाइस, जैसे ही आप Pro Sender पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस दिखेंगे। तो आपको यहाँ पे जाना है कॉन्टैक्ट ग्रुप्स में। मैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट ग्रुप में क्लियर करूंगा तो आपको कॉन्टैक्ट ग्रुप्स की एक विंडो नजर आएगी जहां पे हम अपना ग्रुप बना लेंगे। मेरे ऑलरेडी यहाँ पे कुछ ग्रुप बनाए हुए हैं, हम यहाँ पे ग्रुप बना लेते हैं लाइक टेस्ट न्यू करके, और यहाँ पे प्लस सिंबल पे क्लिक करके मैं इसको ऐड कर लेता हूँ। ओके, सो जैसे ही मैं ऐड करता हूँ हम नीचे देख पाएंगे कि ये हमारा ग्रुप यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अभी हमें इसमें हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स ऐड करने हैं। तो यहाँ पे जो येलो कलर का button दिख रहा है ऐड और डिलीट, सो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। Then हमें एक अपलोडिंग के लिए जो सीएसवी फाइल हमें जहां से अपलोड करनी है अपने कॉन्टैक्ट्स की, वो विंडो ओपन हो जाएगी इस तरीके से। ओके गाइज, सो यहाँ से आप मैन्युअली भी अगर आपको वन बाय वन किसी का डिटेल्स ऐड करना है तो यहाँ से आप वो भी ऐड कर सकते हो। वन बाय वन नेम, उनका mobile number with nine one plus add करने की जरूरत नहीं है आपको। ओके, तो वन बाय वन आपको मैन्युअली यहाँ से भी ऐड कर सकते हो। ओके, आपको सीएसवी फाइल अपलोड करना है तो यहाँ पे आपको ऑप्शन है। मैं आपको यहाँ पे एक सैंपल फाइल दिखा देता हूँ कि कैसे सीएसवी फाइल आपको क्रिएट करनी है। देखिए फ्रेंड्स, आपको कोई भी हेडर नहीं देना है नाम नंबर्स का, सिंपली आपको फर्स्ट कॉलम में नाम डालना शुरू कर देना है, सेकंड कॉलम में नंबर्स। नंबर्स जो है वो नाइन वन के साथ होना कंपलसरी है और यहाँ पे प्लस की कोई जरूरत नहीं, सिर्फ नाइन वन के साथ आप इस तरीके से फर्स्ट कॉलम में नेम, सेकंड कॉलम में नंबर, यही आपको करना है। हम इसको सेव कर लेते हैं और ये अपनी डेमो फाइल यहाँ पे रेडी है। ये सीएसवी फॉर्मेट में है। ओके, फॉर्मेट आपको यहाँ पे दिख गया, फर्स्ट कॉलम में नेम, सेकंड कॉलम में nine with with number. So अभी हम जाते हैं और यहाँ से चूज फाइल से हम डेमो सीएसवी फाइल सेलेक्ट कर लेते हैं। सो, यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ डेमो फाइल, ये डेमो फाइल है हमारी, यहाँ पे हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे डेमो फाइल आ गई, हम इसको अपलोड कर देते हैं। जैसे आप अपलोड पे क्लिक करोगे उस सीएसवी फाइल में आपको ऐसा आएगा कि सीएसवी फाइल इंपोर्टेड सक्सेसफुली, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो दो कॉन्टैक्ट हमने वहां पे दिए थे वो अपलोड हुए कि नहीं। ये देखिए यहाँ पे मेरे ऑल कॉन्टैक्ट्स आ गए। अभी मुझे सिर्फ उसी ग्रुप्स के देखना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, मेरा ग्रुप सेलेक्ट करूंगा टेस्ट न्यू करके।
तो मैंने जैसे टेस्ट न्यू पे क्लिक किया तो टेस्ट न्यू में जितने नंबर है उतना स्क्रीन पे अपीयर हो जाएंगे। देखिए आप देख सकते हो नेम और नंबर यहाँ पे अपीयर हो चुका है। ओके, तो इस तरीके से आपको फर्स्टली आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स यहाँ पे अपलोड कर लेनी है। उसके बाद हम देखेंगे कि अभी इस कॉन्टैक्ट ग्रुप्स को हम बल्क में मैसेजिंग कैसे कर सकते हैं और मैसेज शेड्यूलिंग भी कैसे कर सकते हैं। तो फिर से आपको Pro Sender पे क्लिक करना है, उसके बाद आपको Pro Sender में आना है। जैसे ही आप Pro Sender पे आते हो तो आपको एक नया विंडो ओपन हो जाएगा लास्ट तरीके से जो हमने बेसिक सेंडर में देखा हुआ था सेम, लेकिन इसमें कुछ डिफरेंट ऑप्शन आते हैं। तो चलिए देखते हैं क्विक button के साथ फिर से एक बार। यहाँ पे हम फर्स्टली ग्रुप आपको ऑप्शन आता है तो ग्रुप सेलेक्ट कर लेंगे। हमने जो अभी बनाया था टेस्ट न्यू करके, मैं इसको क्लिक कर लेता हूँ। फिर हम कैंपेन को जो भी नाम देता है देना है वो दे देते हैं। समझो मैंने टेस्ट न्यू करके ही कैंपेन को नाम दे दो, टेस्ट न्यू वन करके दे देते हैं। अगर आपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स नेम और नंबर के साथ अपलोड किए तो आप यहाँ पे पर्सनलाइज मैसेजिंग भी हर एक नंबर को उनके उनके नाम से भी मैसेजिंग कर सकते हो। सेम जैसे हमने देखा था चैटबॉट में कि आप ये percentage name percentage name use करके जो भी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपने अपलोड किए उनको नाम से आपके खुद के मैसेजिंग कर सकते हो। तो चले हम देखते हैं यहाँ पे नाम से मैसेजिंग करके, क्योंकि हमने नाम नंबर के साथ अपलोड किया है। अगर आप नेम के साथ नहीं अपलोड करते हो तो सिर्फ आप नॉर्मली आपका जो भी मैसेज है वो टाइप कर सकते हो। Okay guys, test message. Okay, अगर आपको इमेज के साथ भेजना है, ओके, ऊपर इमेज उसके नीचे कंटेंट और फिर button, तो यहाँ से वो भी आपको पॉसिबल है, आप वो भी यहाँ से कर सकते हो। यहाँ से देखिए मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे आपकी इमेज सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी इमेज आपको चाहिए। चलिए हम भी एक सेलेक्ट कर लेते हैं कोई सैंपल इमेज, software कीड़ा की हमने इमेज ले ली यहाँ पे। ओके, ये इमेज आ गई यहाँ पर। उसके बाद हम कुछ भी एक button दे देते हैं, लाइक आप प्रमोशनल मार्केटिंग कर रहे हो तो आप दे सकते हो इंटरेस्टेड, यहाँ पे हम दे सकते हैं not interested आपको लीड वेरीफाइड करने के लिए। और यहाँ पे फिर से हम अपना फुटर में जो भी अपने को नाम देना है हम दे देंगे लाइक this. और फर्स्ट और सेकंड मैसेज के बीच में आपको कितना गैप चाहिए वो आप यहाँ पे सेट। सो फ्रेंड्स, इसके बाद हम देखेंगे कि अगर हमें गैप देना है, delay between the message, means first जो लिस्ट हमने लगाई है उसमें एक और दूसरे मैसेज के बीच में कितना गैप होना चाहिए वो हम यहाँ पे सेट करेंगे। समझो हमने पांच सेकंड का अभी फिलहाल के लिए, क्योंकि हमारी क्वांटिटी कम है, हमने पांच सेकंड का गैप यहाँ पे डाल दिया। उसके बाद हमें टाइम जोन सेलेक्ट करना है। टाइम जोन हमारा इंडिया का फाइव थर्टी आता है, तो हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे फाइव थर्टी। ओके गाइस, ये देखिए इसको केयरफुली आप सेलेक्ट करना अगर आप इंडिया से यूज कर रहे हो तो। ओके, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर इसके बाद आपको आता है शेड्यूलिंग। आपको जिस टाइम पे भी उसको शेड्यूल करना है आप यहाँ से टाइम और डेट सेलेक्ट कर लो और उसको सेंड कर सकते हो या शेड्यूल करके रख सकते हो।
लेकिन मुझे अभी अभी के अभी सेंड करना है और ये जो मैंने ऊपर बटन्स दिए वो मुझे एज अ button फॉर्मेट में सेंड करना है। तो मैं without any select date and time directly submit as a button यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। मैं जैसे ही सबमिट एज अ button यहाँ पे क्लिक करूंगा तो हमारा कैंपेन सबमिट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं सबमिट होने के बाद इस तरह से आपको स्क्रीन अपीयर हो जाएंगी। ये मेरे कुछ पहले कैंपेन है और यहाँ पे देखिए ये हमारा टेस्ट न्यू वन का कैंपेन यहाँ पे हो चुका है। दो नंबर से मैंने इससे पहले जो कैंपेन किया था 280 ये नंबर्स का कैंपेन है। तो ये अभी पेंडिंग स्टेटस में, ये थोड़ी देर में सेंडिंग आ जाएगा और फिर कंप्लीटेड स्टेटस, स्टेटस आपको लाइव यहाँ पे दिख जाएगा। और आपको किस तरीके से रिपोर्ट दिखेंगे ये भी हम यहाँ पे देखते हैं। मैं आपको पहले वाला कैंपेन का यहाँ पे रिपोर्ट क्लिक करके दिखाता हूँ। तो गाइस आपको कुछ इस तरीके से रिपोर्ट दिखेंगे, नंबर, मैसेज सेंड हुआ है, कितने बजे सेंड हुआ है, टाइमिंग क्या है, वो सब आपको यहाँ पे दिखाएगा। Okay, each and every number details आपको यहाँ पे मिल जाएगी। देखिए हमारा ये कैंपेन अभी सेंडिंग मोड में है, 50% मीन्स एक नंबर को सेंड हो चुका है, कंप्लीटेड। ओके गाइस, तो इस तरीके से ये कैंपेन अपना जो अभी हमने लगाया था ये भी कंप्लीटेड हो चुका है। चलिए इसका भी एक बार रिपोर्ट देखते हैं। और यस गाइस, ये मुझे डिलीवर हो चुका है मेरे फोन पे भी, मैं चेक कर पा रहा हूँ। मैं आपको मेरी स्क्रीन भी फोन की भी शेयर कर दूंगा कि जो हमने कैंपेन लगाया हुआ था वो किस तरीके से डिलीवर हुआ है। ओके गाइस, सो इस तरीके से आप बॉटमैन यूज कर सकते हो। हमने जैसे फर्स्टली देखा कि बेसिक सेंडर, उसके बाद हमने चैटबॉट देखा, नंबर कैसे इंटीग्रेट करना है देखा, अभी हमने Pro Sender देखा। तो इसका यूज करके आप आपका बिजनेस ऑटोमेट कर सकते हो। और मैं आपको इसमें और एक दिखाऊंगा कि API, API मीन्स आपको कहीं पे भी वेबसाइट, एंड्रॉइड एप्लीकेशन, कोई ऑटोमेशन टूल्स में अगर आपको API चाहिए तो यहाँ पे पोस्ट API भी आपको अवेलेबल है और HTTPS भी API अवेलेबल है, मीन्स जो सिंगल लाइन का API होता है वो। तो इसका यूज करके आप ये इसको वेबसाइट के कनेक्ट कर सकते हो। आप आपके automation tools, e commerce website, automatic notification, इस सब जगह पे आपको यहाँ पे अलग-अलग API, text message API, आपको यहाँ पे इमेज API, आपको यहाँ पे PDF API, with button API, इस तरीके से ऑल API आपको यहाँ पे अवेलेबल है। वेब हुक भी आपको यहाँ पे अवेलेबल है। So okay guys, it's all about Botman. So आप एंजॉय कीजिए सर्विस और आपका बिजनेस ऑटोमेट करके आपका सेल्स ग्रो कीजिए। Thank you, thank you so much guys, bye bye.